इंडिया की इन चीजों की कीमत बाहर की देशों में इतने ज़्यादा है कि जिसे सुनने के बाद आप सब की हो सुर जाएंगे और घलती सी जटॉल पे लिया जाए तो क्या होगा और एकसपैरी दबाई खाने से क्या होता है अईसे ही मज़िदार फैक जानने के लिए बीजो के एन तक बने रे बीजो बहुत ही कमाल की होने वाली है तो चलिए सुरू करते हैं नमर वन जिस तरह अनील कपुर को नायक फिलिम का एक दिन का मुखमंतरी बनाय गया था उसी तरह फिल्लैन में माज सोलो वर्स की एभा मुरेटो जो होमन रैस के लिए बड़े बड़े अभियान चला चुकी है इनके काम को एप्रिसियेट करते हुए वहाँ की सरकार ने उस बच्ची को एक दिन का पढ़ाय मिनिस्टर बना दिया था भारत के राम सिंग चोहान की नाब गिनिस बूक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में या दर्ज है की उनकी मुच दुनिया की सबसी लंबी मुच है उनकी मुच की लंबाई 14 फूट है अगर एकस्पायर होने के बाद दबाई को खाया जाए तो दबाई से होने वाले फाइदे बहुत ही कम हो जाते है लेकिन दोस्तों कही दबाई ऐसे भी है जो की एकस्पायर होने के बाद जारेली बन जाती है घरों में इस्तिमाल होने वाली आम दवाई बनाने वाली कुछ कमपनियां दवाई की एक्सपायरी जो इससे कुछ समय पहले ही डेट लिख देती है एक्सपायर होने के बाद भी उसे खाया जाए तो उससे कोई नुकसान न होगा लेकिन कुछ कमपनियां ही ऐसी करती है लोगों का कहना था कि उसकी लाइट इतनी ब्राइट थी जब उन्होंने अपने आग को हाथ से ढगा तो वो अपने हाथ की एक्सरे देख सकते थे और कई लोग तो अंधे भी हो गए सौधी अरब में एक चार हजार साल पुराना विसाल पत्थर मोजित है जिसे AI नसल रॉक कहते है या पत्थर बीच में दो भागों सुबटा है लेकिन आच तक नहीं पता चला किसी कैसी काटा गया अगर आपने गल्ती से भी जोटॉल को पी लिया तो यह बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि जोटॉल में पलोरो साइकलोना होता है जिसका उप्योग बैक्टरिया को मारने के लिए किया जाता है और अगर आपने इसे पी लिया तो यह आपके सेंटल नर्वस करने लएएंगे और आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा र्यादो इंजीनियर अपने आकरी पलों में एक दूसरे को गले लगाते है वह जिस वाइन ट्रीब लाइन पे खड़े है उसमें आग लग गी है और उन्हें पता था कि वह नहीं बचेंगे इस फोटो को वन लाग श्ठक का नाम दिया गया है अपरीका के गरम इलाकों में एक पेर पाया जाता है जिसका नाम समानी समन है इस पेर की खासियत यह है कि यह पेर दीन के समय में अपने फलियों में पानी भर लेता है नमर 10, इंडिया में 30 ग्राम लेज के कीमत 10 रूपया है जबकि USA में 40 लेज की कीमत 1 डॉलर यानि पूरी 83 रूपया की ब्रावन और इंडिया में जो एक कप चै की कीमत 10 से 20 रूपया है उसकी कीमत साउध कोड़िया में 8 सरूपया है